हेलो दोस्तों, RajDeep Classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं most important codes on H T M L, जिसका Part-8 है, जिसमें हम टू स्टेप देखेंगे, colspan attributes and rowspan attributes. ये कैसे दिखेगा हम आपको दिखा देते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे Colspan कुछ इस तरीके से दिखेगा और Rowspan आपको इस तरीके से दिखेगा। तो ये दोनों प्रैक्टिकल कैसे होगा ये आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Colspan attributes and rowspan attributes क्या होती है? यदि आप दो या दो से अधिक कॉलम को तोड़कर एक मर्ज करके एक करना चाहते हैं तो Colspan यूज करते हैं। अगर दो रो को मर्ज करके एक करना चाहते हैं तो वहां पे Rowspan का यूज करते हैं। जैसे एग्जाम्पल इसका देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे Rowspan में देखिए कि H T M L हम स्टार्ट में यूज करेंगे, टाइटल लिखेंगे लिखेंगे बॉर्डर आप पिछले वीडियो में आप देखें, अगर पिछला वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप देख लेंगे। तो यहाँ पे टेबल हमने यूज किया जिसका बॉर्डर हम वन रखेंगे, टी आर क्योंकि हमें कॉल रो स्टार्ट करनी है, टी एच हमने लिखा क्योंकि मंथ और सेविंग जो दो हेडिंग है रो में, इसे हम हेडिंग करना है। फिर हमने टी आर क्लोज किया, फिर टी आर ओपन करेंगे, टी डी टी डी हम लिखते हैं क्यों, सेल को यूज करने के लिए जनवरी हम लिखेंगे, जनवरी में हमारी सेविंग जो है हंड्रेड रुपीज हुई है, फिर इसको क्लोज कर लिया, फिर टी आर ओपन करेंगे। तो इस तरीके से हम क्या कर लिया कि दो सेल को मर्ज किया। तो यहाँ पे मर्ज करने के लिए हम क्या करेंगे, टी डी कॉलम को मर्ज किया तो colspan equal to inverted comma में दो सेल को मर्ज करना है तो दो लिखा, थ्री को करना होता तो थ्री लिखते, फोर करना होता तो फोर लिखते। अब उसमें अंदर क्या लिखना है हमें, sum equal to twenty rupees, T D close कर दिया, फिर टी आर हम एक ही लिखा क्योंकि हमें दो को तोड़कर हमें एक बनानी थी। रिजल्ट कैसे आपको दिखेगा, यहाँ पे देख रहे हैं कुछ इस तरीके से आपका रिजल्ट यहाँ पे शो कर रहा है। मंथ और सेविंग हेडिंग शो कर रहा है जनवरी और फरवरी, जिसमें सेविंग हंड्रेड हंड्रेड रुपीज, सम दोनों का टोटल किया था हमें टू हंड्रेड रुपीज। अगर आप इसको सेंटर में करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो, यहीं पे डायरेक्ट आपको क्या कर लेंगे, सेंटर लिख लेंगे, ठीक है। फिर सेंटर को यहाँ पे लास्ट में आएंगे और क्लोज कर लेंगे, ठीक है। इस तरीके से हम सेंटर ओपन किया, क्लोज कर लेंगे, सेव करेंगे और यहाँ आके आप जब ही रिफ्रेश करोगे यहाँ पर सेंटर में आ गए, ठीक है। तो ये रहा हमारा Colspan. अब Rowspan कैसे यूज होगा उसको देख लेते हैं। Rowspan जो हमारी है सेम वैसी हेडिंग हमारी है। हमने क्या कर लिया, मंथ मंथ लिखा, सेविंग लिखा और यहाँ पे सेविंग फॉर हॉलीडे लिखा, ठीक है। हमने तीन कॉलम बनाया, यहाँ भी थ्री कॉलम बनाया, जिसमें से हमने क्या कर लिया, थ्री रो बना करके उसमें से दो को हमने तोड़ लिया जिस और एक ही बचा। जब तीन में से दो को तोड़ के तो, तोड़ के एक बनाएंगे तो एक हुआ और पहले वाले के लिए दो हमारी रो हुई, तो यहाँ पे हमने दो लिख लिया, ठीक है। और यहाँ पे दो को तोड़ के हमने एक बना लिया, जिसके लिए हमें क्या यूज किया, T D rowspan equal to unit comma two. अगर थ्री करते तो यहाँ से एक को हमें रिमूव करना पड़ता, एक ही लिखना होता, ठीक है। जिसमें फिफ्टी रुपीज लिखे है। कैसे ये दिखेगा आपको दिखा देते हैं। आप देखेंगे यहाँ पे मंथ सेविंग और सेविंग फॉर हॉलीडे, तो यहाँ पे देखिए दो को तोड़ के हमने एक बना लिया और एक वाला ये वाला हेडिंग रह गया, दो यहाँ पे रो रह गया और तीन रो यहाँ पे रहा, तीन रो यहाँ पे रहा। तो इस तरीके से हमारा रो का भी आप देख लिए और कॉलम का भी देख लिए। तो इस तरीके से बहुत आसानी से आप तोड़ के बना सकते हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।